नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है आठ जून शनिवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। मोदी के शपथ ग्रहण में शामिल होंगे ये सात सितारे। कोटा में हिस्ट्री शीटर को मारी गोली। नौ दस जून को दिल्ली में नो फ्लाई जोन लागू। पूगल में जमीन घोटाले में चार अधिकारी सस्पेंड। विपक्ष में बैठने को तैयार congress, राहुल बन सकते हैं नेता प्रतिपक्ष। और अब खबरें विस्तार से सुनिए। narendra modi रविवार को लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ लेने जा रहे हैं। इस समारोह को भव्य बनाने की पूरी तैयारी चल रही है। इसके लिए पड़ोस के सात देशों के राष्ट्राध्यक्षों को आमंत्रित किया गया है। बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना और मालदीव के राष्ट्रपति मोहम्मद मुइजू सहित पड़ोसी और हिंद महासागर क्षेत्र के सात देशों के नेता 9 जून को शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होंगे। विदेश मंत्रालय ने शनिवार को एक बयान में कहा है कि मोदी के शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होने के लिए इन नेताओं की यात्रा भारत द्वारा अपनी पड़ोसी फर्स्ट नीति के तहत हो रही है। शेख हसीना और मुइजू के अलावा समारोह में शामिल होने वाले अन्य नेताओं में श्रीलंका के राष्ट्रपति रानिल विक्रमसिंघे, सेशल्स के उपराष्ट्रपति अहमद अफीफ, मॉरिशस के प्रधानमंत्री प्रविंद कुमार जगन्नाथ, नेपाल के प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल और भूटान के प्रधानमंत्री शेरिंग तोबगे शामिल हैं। कोचिंग सिटी कोटा आज सुबह सुबह फायरिंग की वारदात से दहल उठी। कोटा में एक हिस्ट्री शीटर को गोली मार दी गई है। उसे गंभीर हालात में स्थानीय अस्पताल में भर्ती कराया गया है। फायरिंग की यह वारदात शहर के दादाबाड़ी थाना इलाके में हुई है। वहां बदमाशों ने हत्या के मामले में कोटा के खुली जेल में सजा काट रहे हिस्ट्री शीटर शानी उर्फ नियामत के सिर में गोली मार दी। वह शनिवार सुबह घर आया हुआ था। उसी दौरान बदमाशों ने उसके घर के बाहर उसे गोली मार दी। फायरिंग की वारदात के बाद इलाके में सनसनी फैल गई। narendra modi के शपथ ग्रहण समारोह के मद्देनजर दिल्ली पुलिस ने 9 और 10 जून के लिए राष्ट्रीय राजधानी को नो फ्लाई जोन घोषित किया है और निषेधाज्ञा लागू की है। बीकानेर जिले के पूगल में जमीन घोटाले में चार अधिकारियों को सस्पेंड कर दिया गया है। इनमें से दो तहसीलदार और दो नायब तहसीलदार शामिल हैं। यह जमीन घोटाला 2000 बीघा जमीन से जुड़ा हुआ है। इस मामले में पूगल के तत्कालीन तहसीलदार रामेश्वर गढ़वाल और आदित्य को सस्पेंड किया गया है। इनके साथ ही वहां के तत्कालीन नायब तहसीलदार महेंद्र सिंह और कालूराम को भी सस्पेंड कर दिया गया है। लोकसभा चुनाव के परिणाम के बाद अब साफ हो गया है कि एनडीए की सरकार बनने जा रही है। वहीं विपक्षी गठबंधन इंडिया ने भी विपक्ष में बैठने की तैयारी कर ली है। अब सवाल है कि इस बार लोकसभा में विपक्ष का नेता कौन होने वाला है। एक तरफ एनडीए सरकार बनाने की कवायद में लगी है तो दूसरी तरफ शनिवार को congress वर्किंग कमेटी और congress संसदीय दल की भी बैठक हो रही है। रिपोर्ट्स के मुताबिक rahul gandhi का नाम नेता प्रतिपक्ष के लिए आगे किया जा सकता है।
भारतीय रिजर्व बैंक मई में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा सोना खरीदार रहा। वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल के मुताबिक बीते माह भारत ने करीब 722 करोड़ रुपए का सोना खरीदा। सिर्फ स्विट्जरलैंड और चीन ने भारत से ज़्यादा गोल्ड खरीदा है। बीते पाँच वित्त वर्षों में भारत ने अपने गोल्ड रिजर्व में करीब 204 टन सोने की बढ़ोतरी की है। मार्च 2019 में देश का गोल्ड रिजर्व 618.2 टन था, जो 31 मार्च 2024 को 33 प्रतिशत बढ़कर 822.1 टन हो गया। हालाँकि इस दौरान सोने की कीमतों में करीब 70 टन की बढ़ोतरी हुई है। पीएम narendra modi और उनकी कैबिनेट के शपथ से पहले दिल्ली में सियासी हलचल बढ़ गई है। राजस्थान से बनने वाले मंत्रियों को लेकर आजकल में तस्वीर साफ होने की संभावना है। मंत्री बनने वाले सांसदों के पास पीएमओ से फोन आएँगे। अभी तक किसी नेता को कोई कॉल नहीं आया है। जानकारों के अनुसार राजस्थान से दो चेहरे रिपीट हो सकते हैं। bjp अपने जीते हुए मंत्रियों को रिपीट कर सकती है, इस पर मोटे तौर पर सहमति है। लोकसभा स्पीकर ओम बिरला का नाम भी दावेदारों में है। अगर ऐसा होता है तो पुराने मंत्रियों में से कुछ ड्रॉप होंगे। भरतपुर पूर्व राज परिवार के सदस्य और पूर्व कैबिनेट मंत्री विश्वेंद्र सिंह ने अपनी पत्नी दिव्या सिंह और बेटी के खिलाफ मथुरा गेट थाने में मामला दर्ज करवाया है। विश्वेंद्र सिंह ने अपनी पत्नी और बेटे पर करोड़ों के हीरे जवाहरात चोरी करने का आरोप लगाया है। विश्वेंद्र सिंह का आरोप है कि उनकी बिना सहमति जॉइंट लॉकर को 16 बार खोला गया, जिसमें से कीमती जेवरात निकाल लिए गए हैं। लॉकर खोलने से पहले उनकी सहमति नहीं ली गई थी। Institute of Chartered Accountants of India ने परीक्षा में नकल रोकने के लिए छात्र छात्राओं को सख्त चेतावनी दी है। अब परीक्षा के दौरान किसी भी प्रकार की गलत सामग्री, नोट्स, मोबाइल फोन या अन्य इलेक्ट्रॉनिक गैजेट से नकल करते पाए जाने पर अभ्यर्थी को पाँच साल के लिए परीक्षा से बाहर कर दिया जाएगा। सीकर जिला कलेक्टर कमर उल जमान चौधरी ने सुबह सीकर के लोसल कस्बे का दौरा किया। इस दौरान उन्होंने वार्ड नंबर चार, अठारह और ग्यारह में लोगों से उनकी समस्या सुनी। जिला कलेक्टर ने नगर पालिका को निर्देशित किया है कि सफाई नियमित रूप से जारी रहे। पाली जिले के सुमेरपुर उपखंड के कानपुरा गाँव में शुक्रवार को बिजली चेकिंग करने गए डिस्कॉम अधिकारियों के साथ मारपीट का मामला सामने आया है। डिस्कॉम अधिकारियों ने थाने में राजकार्य में बाधा डालने, जान से मारने व जाति सूचक शब्दों से अपमानित करने को लेकर रिपोर्ट दी है। वहीं दूसरे पक्ष ने बिना इजाजत घर में घुसकर महिला के साथ धक्का मुक्की कर लज्जा भंग करने की रिपोर्ट डिस्कॉम अधिकारियों के खिलाफ दी है। पुलिस मामले की जांच में जुटी है।
राजस्थान में पिछले विधानसभा के भी पाँच हज़ार से अधिक सवालों के जवाब अब तक नहीं आए हैं। राजस्थान विधानसभा अध्यक्ष वासुदेव देवनानी ने कहा है कि कार्यपालिका को विधायिका के प्रति जवाबदेही बनना होगा। पिछले कुछ वर्षों से कार्यपालिका विधायी कार्यों को गंभीरता से नहीं ले रही है। कार्यपालिका की विधायी कार्यों में कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। देवनानी ने कहा है कि विधायक द्वारा पूछे जा रहे प्रश्नों, ध्यान आकर्षण और विशेष उल्लेख के प्रस्ताव के जवाब तय समय में मिल जाने चाहिए। पिछले विधानसभा के 30 सितंबर तक जवाब भेजने होंगे। जयपुर के सुखाड़िया विश्वविद्यालय में पिछले 10 साल से लंबित डेढ़ सौ से ज़्यादा शिक्षकों की पदोन्नति का मामला फिर विवादों में आ गया है। इससे पहले फरवरी में भी इस पदोन्नति प्रक्रिया पर विवाद हो चुका है। अब विश्वविद्यालय कुलपति प्रोफेसर सुनीता मिश्रा और साइंस कॉलेज के डीन प्रोफेसर सीपी जैन के बीच इसको लेकर विवाद खड़ा हो गया है। दरअसल गुरुवार को कुलपति प्रोफेसर सुनीता की मौजूदगी में करियर एडवांसमेंट स्कीम के इंटरव्यू की प्रक्रिया चल रही थी, जिसमें कुलपति प्रोफेसर सुनीता और डीन प्रोफेसर जैन के बीच शिक्षकों की पदोन्नति के एक मामले में दो राय होने पर विवाद हो गया। मामला इतना बढ़ गया कि कुलपति प्रोफेसर सुनीता के निर्देश पर प्रोफेसर जैन को साइंस कॉलेज डीन पद से हटा दिया गया। उनकी जगह डीन पीजी प्रोफेसर आरती प्रसाद को साइंस कॉलेज के डीन का अतिरिक्त पदभार सौंप दिया गया है। कोटा पुलिस ने कोचिंग छात्राओं की सुरक्षा के लिए ऑपरेशन मेरा मान शुरू किया है। इसके तहत छात्राओं को सुरक्षा की विभिन्न तकनीक के बारे में जानकारी दी जाएगी। हर परिस्थिति में सुरक्षा को सुनिश्चित करने के लिए मार्गदर्शन दिया जाएगा। एसपी डॉक्टर अमृता दुहन ने बताया कि इसके लिए एसपी भी कोचिंग छात्राओं के बीच पहुँची। उन्होंने छात्राओं को मोटिवेट किया। कोचिंग छात्राओं को उनके क्षेत्र में ड्यूटी में तैनात रहने वाली अभया टीम से परिचय करवाया गया। लखनऊ से चलने वाली झांसी और मेरठ इंटरसिटी समेत चौदह ट्रेनों को 8 से 14 जून तक निरस्त किया गया है। इस दौरान लखनऊ जंक्शन मानक नगर और ऐशबाग मानक नगर रूट पर नई रेल लाइन की कमीशनिंग के तहत प्री नॉन इंटरलॉकिंग और नॉन इंटरलॉकिंग का काम किया जाएगा। साथ ही इस दौरान नई रेल लाइन पर रेल संरक्षा आयुक्त निरीक्षण का काम भी करेंगे। पूर्वोत्तर रेलवे के सीपीआरओ पंकज कुमार सिंह ने बताया है कि यात्रियों की सुविधा के मद्देनजर मेगा ब्लॉक लिया जा रहा है। इस दौरान काफ़ी संख्या में एक हफ्ते तक ट्रेनों का संचालन प्रभावित रहेगा। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे और बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए SBT News. धन्यवाद।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।